आपका स्वागत है नए वीडियो में। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं ISL के बारे में। तो ISL में कल था match Kerala Blasters FC versus Punjab FC और ये मैच ये मैच पंजाब ने जीता है केरला के घर में जाके केरला को हराने का। वो आप बोल सकते हो घमंड है पंजाब के पास। और ये मैच पंजाब ने टू वन से जीता है। और लाइक लास्ट 85 मिनट के बाद तीन गोल हुआ है और ये बहुत ही रेयर मतलब ये सिक्स टाइम है कि ISL में 85 मिनट के बाद तीन तीन गोल होना। और मैच बहुत ही लाइक क्लोज हुआ है। एंड में जाके क्लोज है क्योंकि स्टार्टिंग से देखें तो फ़र्स्ट हाफ़ पंजाब ने डोमिनेट किया। सेकेंड हाफ़ के स्टार्ट में 70 मिनट तक केरला ने भी अच्छा खासा अटैक किया, लेकिन वो अटैक में वो फिटनेस नज़र नहीं आ रहा था दोनों ही टीम के केसेस में। पासिंग एक्यूरेसी बड़ा गंदा है यार दोनों टीम का स्पेशली केरला जैसे टीम से हम लोग उम्मीद नहीं करते कि इतना खराब पासिंग एक्यूरेसी होगा अपने इतने सारे प्लेयर्स को लाए। कल के मैच में अगर केरला का होकर किसी ने अच्छा खेला है तो वो अनडाउटेडली होंगे प्रीतम कोटाल। प्रीतम कोटाल का परफॉर्मेंस कल केरला में बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी था और स्पेशली आप लाइक जो गोल केरला ने पहले कंसीड किया पेनल्टी में, वो जेन्युइन पेनल्टी था, लाइक जेन्युइन जेन्युइन पेनल्टी था और वो मिलना भी चाहिए था उनको पेनल्टी। लुका मेजर ने गोल किया, फिर जर्सी को you know Jersey को खोला उन्होंने और फिर केरला के you know flag में जाके डाल दिया। तो वो एक लाइक स्टेटमेंट, बिग स्टेटमेंट मुझे लगा था कि यार यार कुछ झमेला हो सकता है। और फिर लग भी रहा था कि यार पंजाब ये मैच इजीली जीत जाएगा, लेकिन वहां पे प्रीतम कोटाल ने एक्सेप्शनल लेवल का क्रॉस दिया और उतना ही बढ़िया हेडर से केरला ने गोल भी किया और कमबैक भी किया। लेकिन फिर एंड में जाके फिर से पंजाब ने दूसरा गोल कर दिया और पंजाब ने ये मैच जीत लिया है टू वन से। एक्सेप्शनल रिकॉर्ड, एक्सेप्शनल मैच है पंजाब के लिए और इससे ज़्यादा बढ़िया स्टार्ट का उम्मीद आप पंजाब से कर नहीं सकते। लेकिन दूसरी तरफ केरला के ऊपर प्रेशर कुछ ज़्यादा ही हो चुका है, क्योंकि यार डेफिनेटली फैंस का एक्सपेक्टेशन था कि यार एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा और अच्छा तो बिल्कुल नहीं मिला। ऊपर से ही होम मैच था उनका और पहला मैच था और एंड में जाके जो राहुल केपी का वो जो फाउल था, I think AFF को कुछ स्ट्रिक्ट एक्शन लेना चाहिए राहुल केपी के ऊपर। दो तीन मैचेस का या चार मैचेस का सस्पेंशन को लगना चाहिए, क्योंकि मैं बता रहा हूँ क्योंकि उन्होंने जो फाउल किया था, जो लुका मैजन के ऊपर जो उन्होंने फाउल किया, वो लाइक एक तो बॉल के साथ उनका कोई रिलेशन नहीं था, वो डायरेक्टली गए लुका मैजन के सर के ऊपर और I think इतना डेडली फाउल अलाउ आप नहीं कर सकते हो। ऊपर से येलो गाड़ी मिला, सिर्फ रेफरिंग का तो आप छोड़ ही दो। सेम टाइम में जब केरला का मैच चल रहा था, सेम टाइम में पंद्रह मिनट के गैप पे बार्सिलोना वर्सेस जिरोना का मैच चल रहा था और वहां पे बार्सिलोना के एक प्लेयर ने सिर्फ टैप किया था, फेरान टोरेस ने बस ट्रिप किया था सामने से बुट का स्ट्रैप देके, उनको डायरेक्ट रेड कार्ड मिला, डायरेक्ट। यहाँ पे राहुल केपी डायरेक्टली हाथ वाथ लेके लुका मैजन के मुंह के ऊपर पूरा लाइक पूरा होता है ना पूरा, ये सिर्फ उनको जो लकी है कि लुका मैजन को बहुत सीरियस इंजरी नहीं हुआ, ये बहुत सीरियस इंजरी हो सकता है, बहुत ज़्यादा लाइक बहुत ज़्यादा सीरियस एक टैकल था जिसकी वजह से येलो कार्ड मिला। तो दिखाता है कि यार रेफरिंग स्टैंडर्ड हमारे यहाँ पे लाइक ऐसे कुछ ऐसा टैकल क्यों कोई प्लेयर करेगा यार। आप हार जा रहे हो मैच ठीक है, लेकिन आप वो स्पोर्ट्समैनशिप दिखाओ क्या ठीक है यार, मुझे इंजर्ड नहीं करना है किसी प्लेयर को। और ये बहुत थ्रेटनिंग टैकल था। सो, मैं देख के बहुत शॉक्ड हूँ। मुझे तो लगा straight card, straight away red card तो मिलना ही चाहिए, एक्स्ट्रा सस्पेंशन मिलना चाहिए राहुल केपी को। और लाइक you know मैं भी राहुल केपी को बहुत अच्छा लगता है, राहुल केपी का गेम एंड ऑल मैं पूरा सपोर्ट करता हूँ उनको, लेकिन उन्होंने जो कल अनस्पोर्ट्समैनशिप लाइक बिहेवियर दिखाया उसके लिए अगर पनिशमेंट नहीं मिलता है तो फिर क्या फ़ायदा ऐसे रूल बुक का, फाड़ दो या फिर अच्छा होगा। बट आज जो भी है ये मैच पंजाब के लिए बहुत ही बेहतरीन मैच है और देखते हैं कि आने वाले मैचेस में पंजाब का परफॉर्मेंस कैसा रहता है एंड क्या केरला कमबैक कर पाते हैं या नहीं। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं आज के मैच के बारे में। तो आज है Mohammedan SC versus North East United FC. Mohammedan SC एक ऐसा क्लब जो कि फर्स्ट टाइम ISL खेलने वाला है, एक लेगेसी कैरी करता है मोहम्मडन। कोलकाता का ही ये तीसरा क्लब और उनका ये पहला ISL का मैच। दूसरी तरफ नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ ईस्ट का इस साल का टीम काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है, स्पेशली लाइक डूरंड कप जीतने के बाद उनके पास वो कॉन्फिडेंस भी होगा, वो रिदम भी होगा, तो नॉर्थ ईस्ट से भी हम लोग अच्छा गेम का उम्मीद कर सकते हैं। सो ओवरऑल इस मैच से एक्सपेक्टेशंस आप जरूर रख सकते हो क्योंकि दोनों ही टीम अच्छी टीम है। नॉर्थ ईस्ट ज़्यादा थोड़ा सा बेटर पोजीशन में रहेंगे क्योंकि बेटर फॉर्म है उनका। मोहम्मडन का टीम थोड़ा थोड़ा नया है, कुछ पुराने प्लेयर्स है, काफ़ी सारे नए प्लेयर्स है, नए फॉरेन प्लेयर्स है, एक फॉरेन प्लेयर अभी कम है मोहम्मडन के पास, फिर पांच ही फॉरेन प्लेयर्स है, तो वो थोड़ा सा दिक्कत है। लेकिन हाँ, आप चार फॉरेन प्लेयर्स को प्लेस करवा सकते हो, आपके पास पांच है, तो वो बहुत बड़ा इशू भी नहीं होना चाहिए। लेकिन एक चीज़ का गारंटी ज़रूर है कि ये मैच होने बहुत बढ़िया वाला है और हम लोग एक काफ़ी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मुकाबले का उम्मीद कर ही सकते हैं इस मैच से। अब देखते हैं कि इस मैच का रिजल्ट फाइनली क्या होता है। एंड ये मैच है आज साढ़े सात बजे एंड इस मैच को ऑफकोर्स जियो सिनेमा में देख सकते हो और स्पोर्ट्स 18 में भी देख सकते हो और International व्यूअर्स के लिए वन Football का ऐप है। नेक्स्ट हम बात करें Odisha FC के बारे में, तो Odisha FC के लिए और Odisha FC के फैंस के लिए काफ़ी ज़्यादा खराब न्यूज़ है। सैडली दिमस डेलगाडो और Saviour Gama, Carlos Delgado और Saviour Gama दोनों ही को काफ़ी सीरियस इंजरी हुआ है और वो काफ़ी लंबे टाइम के लिए बाहर हो चुके हैं। अब एग्जैक्टली कितने दिन के लिए बाहर हो चुके हैं ये तो नहीं अभी बोला जा सकता, लेकिन काफ़ी लंबे टाइम के लिए जा चुके हैं ये पक्का है। और मुश्किल होगा, डेफिनेटली मुश्किल होने वाला है क्योंकि दोनों ही प्लेयर्स हॉस्पिटलाइज्ड है अभी करेंटली और हैमस्ट्रिंग इंजरी हुआ है। तो आप समझ सकते हो कि मिनिमम तीन से चार महीना, मतलब आधा सीजन इन दोनों प्लेयर्स का जा चुका है। वो भी एक मैच में इतने दो इंपॉर्टेंट प्लेयर्स को खो देना उड़ीसा के लिए नो डाउट एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा लॉस है। और अब सी आप ऐसे रिप्लेसमेंट कर भी नहीं सकते इन दोनों प्लेयर्स का और पता नहीं क्या होगा। मुर्तज़ा फॉल के ऊपर जिम्मेदारी ज़्यादा है अभी और डेफिनेटली जेरी के ऊपर भी, क्योंकि यही दो प्लेयर्स इनका रिप्लेसमेंट है। और Saviour Gama बहुत अच्छे फॉर्म में थे, you know Lobera के स्ट्रैटेजी के साथ बहुत सही बैठते थे, लेकिन कुछ किया जा नहीं सकता सैडली। बड़ा जो भी है, उम्मीद करते कि ये लोग जल्द से जल्द रिकवर कर जाए और हम लोग इन दोनों प्लेयर को, Carlos Delgado और Saviour Gama, दोनों को ही हम लोग ग्राउंड में फिर से वापस खेलते हुए देख पाए। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं Mohun Bagan Super Giants के बारे में। तो Nuno Reis वाला डील का और थोड़ा सा डिटेल्स हम लोग को पता चला है। तो सबसे पहले तो स्टार्टिंग ऑफ द सीजन से ही मोहन बगान ने Nuno Reis के ऊपर इंटरेस्ट दिखाया था, लेकिन उनको सऊदी अरब में जाना था, सऊदी से उनके पास कुछ ऑफर्स था Nuno Reis के पास, लेकिन वो डील कंप्लीट नहीं हो पाया। अब उस टाइम पे मोहन बगान ने भी थोड़ा सा डिस्टेंस कर लिया था कि यार अब छोड़ो, because वो सऊदी जाना चाहते थे, लेकिन वो डील फॉल ऑफ हो गया। उस टाइम पे एंट्री होता है मोहम्मडन का, जहां से हम लोगों ने कवर किया था ये न्यूज़। और मोहम्मडन के साथ उन्होंने एग्री तो कर लिया था टर्म, लेकिन बस कॉन्ट्रैक्ट उन्होंने बोला था कि हम लोग साइन कर लेंगे, लेकिन साइन किया नहीं था। उस टाइम पे मोहन बगान बीइंग मोहन बगान, ठीक है, उन्होंने एक बहुत ही बेहतरीन ऑफर करके एक रात के अंदर डील को पूरा उठा लिया अपने हाथ में। और देखिए एक्सेप्शनल चीज़ है, लाइक एक्सेप्शनल चीज़ है। और ये लाइक you know Mohammedan से ये जो डील मोहन बगान ने खींचा है ये कमाल का है। और इस प्लेयर को मेनली साइन करवाया गया है for AFC Champions League 2 के लिए, ACL 2 के कैंपेन के लिए, जो कि परसों ही है, 18 तारीख को ही मोहन बगान का पहला मैच है। डेफिनेटली हाईली इन्वेस्ट वो करना चाहते हैं, क्योंकि आपको पता है कि AFC टूर्नामेंट्स में आप 7 फॉरेन प्लेयर्स को खिला सकते हो। तो I think मोहन बगान एक 7 फॉरेन प्लेयर वाला ही स्क्वाड वो लोग प्लेस करने वाले और 4 इंडियन प्लेयर्स होंगे। ISL में क्या होगा मुझे नहीं पता, अभी भी आइडिया नहीं है कि किसको वो रिप्लेस करेंगे, कैसे करेंगे, कि आप 6 से ज़्यादा रजिस्टर नहीं करवा सकते हो। लेकिन AFC में ऐसा नहीं है, AFC में आप 7 फॉरेन प्लेयर्स को ना ही सिर्फ रजिस्टर करवा सकते हो, आप 7 फॉरेन प्लेयर्स को खिला भी सकते हो प्लेइंग 11 में। सो देखते हैं कि AFC Champions League 2 में मोहन बगान का परफॉर्मेंस कैसा रहता है, Nuno Reis क्या इंपैक्ट डाल पाते हैं, यानी क्योंकि डिफेंडर तो नो डाउट काफ़ी टॉप क्लास है। नेक्स्ट लोग बात करें FC Goa के बारे में, तो Manolo Marquez Roca ने रिसेंटली थोड़ा सा अपने प्लान के बारे में डिस्कस किया है। उन्होंने बोला है कि इस बार जो उन्होंने स्क्वाड बनाया है काफ़ी बैलेंस्ड स्क्वाड है। उनको लगता है कि यार इस साल ISL सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव होने वाला है, टीम्स काफ़ी वेल प्रिपेयर्ड है, जो कि नज़र भी आ रहा है कि टीम काफ़ी वेल प्रिपेयर्ड है। कुछ कुछ टीम्स अभी भी उतने रिदम में नहीं है, लेकिन हाँ डेफिनेटली पिछले सीजन से ज़्यादा कॉम्पिटिशन हम लोग इस सीजन को देखने को डेफिनेटली मिल सकता है। और लाइक you know वो जानते हैं कि गोवा काफ़ी लंबा टाइम हो चुका है ISL से उन्होंने कुछ जीता नहीं है, ना शील्ड ना ट्रॉफी, फाइनल सेमीफाइनल में पहुंच के काफ़ी बार हारे, तो वो ज़रूर कोशिश करेंगे कि गोवा को लीग, लीग तो गोवा ने जीता है, बट वो कप जिताने का, ISL कप और लीग दोनों ही जिताने का पूरा पूरा वो ट्राई करने वाला है। उस हिसाब से ही उन्होंने टीम को भी बिल्ड किया है। अब देखते हैं कि गोवा का परफॉर्मेंस, कल ही है मैच गोवा का, तो वहाँ पे गोवा का परफॉर्मेंस कैसा रहता है। नेक्स्ट लोग बात कर लेते हैं Vinicious Jr के बारे में। तो Al Ahli ने Vinicious Jr के लिए 180 मिलियन यूरोस प्रिपेयर्ड किया है और वो ऑफर करने के लिए रेडी है।
जो भी होगा विंटर transfer विंडो में ही होगा, अभी के लिए तो कुछ होने नहीं वाला। इससे पहले भी Al Ahli ने जो Vinicious Jr के ऊपर इस साल भी इंटरेस्ट दिखाया था, लेकिन फिर उन्होंने डिसीजन लिया कि अभी रहने देते। लेकिन 180 million euros I think Vinicius Junior को छोड़ा जा सकता है क्योंकि अभी एम्बापे आ चुके हैं और सेम पोजीशन के दो प्लेयर्स को खिला के रियल मैड्रिड कुछ कर नहीं पाएंगे, तो I think release हो जाएगा। और 180 मिलियन यूरो बहुत बड़ा अमाउंट है, इसमें अच्छा खासा प्लेयर आ जाएगा रियल मैड्रिड को। रियल मैड्रिड आराम से 2-3 प्लेयर्स का साइनिंग कंप्लीट कर लेंगे 180 मिलियन यूरो में। तो देखते हैं कि क्या finally Vinicious Junior Al Ahli में जाते हैं या नहीं। नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं Rabiot के बारे में। तो Rabiot जा चुके हैं मार्सेली में फाइनली, और मार्सेलीज के लिए बहुत ही ज़्यादा बढ़िया साइनिंग है। मार्सेली इस साल काफ़ी अच्छा प्रिपेयर्ड भी किया, 2 साल का डील है ये, और Rabiot के ऊपर जिम्मेदारी भी काफ़ी रहेगा। और स्पेशली मार्सेली जैसा क्लब यूनाइटेड के one of the main targets का साइनिंग कंप्लीट करवाया है। सो एकदम होता है ना, यूनाइटेड के मुंह के सामने से पूरा डील छीन लिया you know मार्सेलीज ने, और एक्सपेक्टेड नहीं था लेकिन ऐसा ही हुआ है। सो कमाल का साइनिंग है मार्सेलीज के लिए, और देखते हैं कि इनका परफॉर्मेंस कैसा रहता है मार्सेलीज में, Rabiot का परफॉर्मेंस। सो गाइस, ये आज का वीडियो, I hope आपको ये वीडियो पसंद है। वीडियो पसंद वीडियो को लाइक करना, share करना दोस्तों के बीच में, एंड अगर चैनल में नए हो चैनल को subscribe करना भूलना, एंड बेल आइकन ताकि मैं जब भी अपलोड करूँ।